नमस्कार, आप देख रहे हैं प्रतापगढ़ फिटनेस, हम हैं राम कैलाश यादव। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाला हूं तंबाकू खाने के 14 फायदे हैं। कितने लोग बोलते हैं तंबाकू खाने के नुकसान होते हैं, लेकिन आज फ़ायदे भी आप जान लीजिए। इन फ़ायदों को जानकर आप चौंक जाएंगे, दंग रह जाएंगे, सोच में पड़ जाएंगे कि इतना ज़्यादा फ़ायदा है तो क्यों ना तंबाकू खाया जाए। तो सारी चीज़ें इस वीडियो में आपको हम बताने वाला हूं, तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आने वाला वीडियो आपको मिलता रहे, ऐसे ही फ़ायदे लेकर हम आते रहें। तो पहले फ़ायदे अगर हम बात करें तो देखा जाता है जो भी तंबाकू खाते हैं आपको देखने को मिलेगा, जैसे कि दांत में दर्द है तो दर्द नहीं होता। जिस जगह दर्द होता है उस जगह तंबाकू को अगर हम घिस करके रख लेते हैं तो वहाँ जो है दर्द ख़त्म हो जाता है। लेकिन बाद में क्या है कि दांत आपके कमज़ोर, बस सिर्फ कमज़ोर हो जाते हैं, मसूड़े जो है कमज़ोर हो जाते हैं। और जैसे हम दातन कर रहे हैं, ब्रश कर रहे हैं, तो मसूड़े कमज़ोर होने के कारण हमारे जो मसूड़े हैं वो छिल जाते हैं। तो दांत कमज़ोर होने से कोई दिक्कत नहीं है, जब दांत दर्द ना हो ठीक है। और इससे क्या है, यही आपका सिर्फ मसूड़े कमज़ोर होंगे, दांत कमज़ोर होंगे, हो सकता है कि गिर भी जाए, सड़ जाते हैं दांत, लेकिन दर्द ठीक होता है। अब इसके अगर हम दूसरे फ़ायदे की बात करते हैं तो गले में हमेशा खराश रहती है, जैसे कोई <coughs> करता रहता है ना, कभी-कभी देखने को मिलता है। और खांसी अगर सीजन आ गया, खांसी पकड़ लिया है, तो तम्बाकू जो खाते हैं उनको जल्दी खांसी ठीक नहीं होता है, वो हमेशा बरकरार रहेगा, खांसते रहेंगे, खांसते रहेंगे, लंबे समय तक खांसते रहेंगे। रात में ज़्यादा खांसी आती है, दिन में कम आएगी लेकिन रात में ज़्यादा खांसी आती है। और खांस खांस के, खांस खांस के हल्ला मचाते रहते हैं। फ़ायदा है कि जैसे कि आपके घर में चोरी वगैरह भी नहीं होगी, उससे एक खांसी रहेगी तो लोग अगर चोर भी आएगा तो उसे समझ में आ जाएगा नहीं ये, ये सब जो है जाग रहे हैं, उनको पता चल जाएगा, यानी कि चोरी नहीं हो पाएगा। अगर लोग चोरी भी करने कोई आ रहा है तो उसको पता चल जाएगा कि ये इनके घर में जाग रहे हैं। लेकिन आप खांसते में परेशान हैं, लेकिन फ़ायदा है यही कि चोरी नहीं होगी। अब तीसरे फ़ायदे अगर हम बात करते हैं, खाना की बचत होगी। जैसे कि कोई बहुत ज़्यादा खाना खाता है, बहुत अच्छा ज़्यादा खाना खा रहा है, तो अगर तम्बाकू खाने लगा रेगुलर जो है कर दिया, तो धीरे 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 उसकी भूख ख़त्म होने लगती है, भूख मर जाती है। आ, जो खाने की चाह होती है हमारी वो कम हो जाता है। ऑटोमेटिक जो है खाना धीरे धीरे धीरे, शुरुआत में नहीं नुकसान करेगा ये ऐसा, यानी कि धीरे धीरे आपका शुरुआत में खाना कम नहीं होगा, शुरू में ठीक रहेगा, लेकिन कई साल बाद आप जब लगातार खाते रहेंगे तब आपके शरीर में ऐसा देखने को मिलेगा कि खुद आपको एहसास होगा कि खाने में बदलाव देखने को मिलेगा। जितना ज़्यादा खाना पहले खाते थे उसके बाद फिर आप खाना ज़्यादा नहीं खा पाएंगे। चौथा फ़ायदा अगर हम बात करें, पेट अच्छे से साफ़ होता है। ऐसा देखा जाता है जब खाना खा लिए या सुबह उठते ही देखने को मिलता है कि कब्ज बनी है, पेट साफ़ सही से नहीं हो रहा है, तो लोग चाय पीने के बाद या पानी पीने के बाद, खाना खाने के बाद तंबाकू रगड़ के रख लिए, उससे क्या है कि उनका पेट साफ़ होता है। बहरहाल पेट वैसे भी साफ़ कर सकते हैं, गुनगुना पानी पिए और हल्का थोड़ा चल लें 150 मीटर, तो ऑटोमेटिक जो है प्रेशर बन जाता है और पेट उससे भी आप साफ़ कर सकते हैं। लेकिन जब तंबाकू से साफ़ हो रहा है तो इतना सब मेहनत करने की क्या ज़रूरत है। अगर हम पांचवें फ़ायदे की बात करें तो हमेशा जो है हमारे जो है पेट में गैस की शिकायत रहेगी, गैस की शिकायत बनी रहेगी। ऐसे जैसे कि भरा भरा सा पेट बना रहेगा। आ, उसके बाद पेट भी कुछ लोग का धीरे धीरे बड़ा होने लगता है। उससे कम से कम ये तो लगेगा कि बॉडी बन रही है, शरीर बन रहा है, पेट निकलेगा। बाद में चाहे आप उठने बैठने में दिक्कत हो जाए कि मैदान करने गए हो, लेटरिन में गए हो, बैठ गए हो और पता चले उठने में सांस फूल रही है, बैठते बैठते सांस नहीं ले पा रहे हो, या शौच करते समय हाथ नहीं पहुंच रहा है शौचने का जगह, पानी बाहर ही फेंक दिए तो ठीक है, इतना तो चलेगा, लेकिन पेट बड़ा हो जाएगा और कब्ज जो है हमारे गैस की शिकायत बनी रहेगी। छठे फ़ायदे अगर हम बात करते हैं, यह चेहरा बहुत बढ़िया है, अच्छा है, गोरा है, तो हल्का धीरे धीरे वो बाद में काला होने लगेगा और चेहरे में जो है बनावट जो है चेहरे की, उसका ढांचे में भी अलग होने लगेगा। उसका जो चेहरे का रंग है धीरे धीरे फीका होने लगता है, कालापन आ जाएगा चेहरे में और बनावट भी गड़बड़ हो जाएगी। लेकिन क्या है कि चेहरा से क्या मतलब है, चेहरा तो गोरा काला सब ठीक ही है। अगर हम सातवें पॉइंट की बात करते हैं फ़ायदे की, तो सातवां फ़ायदा है कि लंबे समय तक अगर हम तंबाकू खाना चालू कर दिए और लगातार खा रहे हैं तो ऐसा देखने को मिलता है कभी-कभी ठंडी के सीज़न में या गर्मी के सीज़न में हमारे शरीर में बेचैनी रहती है। अगर कोई अच्छा बात बोलता है तो भी हमें बुरा लग जाता है, तो भी हमें बहुत गुस्सा लगता है कि ये क्या है, जो है ऐसे चिड़चिड़ापन रहता है, बेचैन रहते हैं हम, बिना मतलब के बेचैनी रहेगी, कोई मतलब नहीं, तंबाकू खाते रहिए और बेचैनी से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। आठवें पॉइंट अगर हम बात करते हैं तो ऐसा देखा जाता है कि लोग कहते हैं कि ठंड के सीज़न में अगर हम तंबाकू खाते हैं तो हमारे शरीर को गर्म रखता है, लेकिन बाद में थोड़ा यही दिक्कत होता है कि कभी-कभी आँख से पानी आने लगता है, आँख से बैठने पर या लेटने पर ऐसे पानी गिरता रहता है, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है, पानी से क्या मतलब है, जो तंबाकू खा रहे हैं तो खाने दीजिए, खाओ मौज करो, पानी तो वैसे भी गिर ही जाता है रोते समय, तो जो नहीं रो पाते वैसे भी पानी गिरता रहता है, बढ़िया है और अच्छा है। और अगर हम नौवें पॉइंट की बात करते हैं तो तंबाकू खाने वाले को हमेशा देखने को मिलता है प्यास बहुत ज़्यादा लगती है और ज़्यादा ज़्यादा पानी पीते हैं। ऐसा होता है कि प्यास नहीं जाती, हम कितना भी पानी पीते रहें, हम तंबाकू खा रहे हैं तो हमें प्यास बहुत लगेगी, गर्मी में, ठंडी में, हर सीजन में हमें जो है हमेशा लगता रहता है। लेकिन बाद में क्या है, बार बार पेशाब हो, पेशाब लगता है। अगर हम ठंड के सीजन में हैं या गर्मी के सीजन में हैं, रात में सो रहे हैं, दिन में सो रहे हैं, तो यही देखने को मिलेगा कि हमें जो है जितना ज़्यादा पानी पिएंगे उतना तो पेशाब लगेगा ही, और कोई दिक्कत नहीं, पेशाब तो सभी कर रहे हैं, लेकिन कोई एक दो बार जाते हैं रात में, कोई रात में चार से पाँच बार जाते हैं, फ़र्क यही इतना है। और अगर हम और फ़ायदा बात करें दसवां नंबर का, तो दसवां फ़ायदा है कि जैसे अगर कभी आपको किसी समय दौड़ना पड़ गया तो उस समय क्या होगा कि सिर्फ क्या है आपका गला सूखेगा। आप अगर दौड़ लगाना चाहेंगे कि हम दौड़ लगा लें तो सिर्फ जो है आपका गला सूखेगा, यानी जल्दी सूख जाता है, क्योंकि जो तंबाकू खाते हैं तो हमारे गले में वैसे वैसे भी जो है सूखा सूखा रहेगा। अगर हल्का एक आध किलोमीटर दौड़ना पड़ गया तो गला सूख जाएगा, जल्दी सूख जाएगा। यही हल्का दिक्कत है, कोई बहुत ख़ास दिक्कत नहीं है। खाओ तंबाकू, मौज करो। अगर हम ग्यारहवां पॉइंट की बात करते हैं तो ग्यारहवां पॉइंट आता है कि जैसे कि आप कितना भी आप कर लीजिए, कितना भी आप खा लीजिए, कितना भी आप डाइट ले लीजिए, आपकी बॉडी नहीं बनेगी। जैसी स्थिति में है उससे कम ही होता चला जाएगा। उसके आगे आप सोचो कि हम अपने बॉडी की ग्रोथ कर लें, अपने शरीर को बना लें, तो नहीं बनेगी। लेकिन हाँ, जितनी बॉडी है उससे कम होगी, बढ़ेगी नहीं। फिर भी बॉडी से क्या मतलब है, जिससे ज़िंदगी से मतलब नहीं, तो बॉडी से क्या मतलब है। शरीर तो बनता है, कम होता है, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। जिसकी लत ही लग गई है खाने का तो खाएगा ही। अगर हम बारहवें पॉइंट की बात करते हैं तो बारहवां पॉइंट आता है, जब भी आप सुबह में उठेंगे तो आपको देखने को मिलेगा कि शरीर में आपके पैर हो गया, हाथ हो गया, पीठ हो गई, हल्का दर्द बना रहेगा, हमेशा जो है दर्द बना रहेगा और दर्द करता रहेगा और हमेशा ऐसे कराह कहारते कराहते रहेंगे दर्द से, उससे भी दिक्कत तो होता है हल्का फुल्का, लेकिन फिर भी कोई दिक्कत नहीं है। आप तंबाकू खाएं और इसको भी फ़ायदे में ले लीजिए। तेरहवां पॉइंट आता है, अगर आप लगातार तंबाकू खाते हैं, अगर उम्र हो जाती है अड़तीस चालीस साल, तो आपके सेक्स लाइफ में भी समस्या हो सकती है कि आपकी सेक्स जो है कम हो सकता है, डाउन हो सकता है। इसमें क्या है, चालीस साल उम्र हो गई है तो मान लो आपको भी लड़के बच्चे हो गए होंगे, अब कोई ज़रूरत नहीं है, बस ख़त्म हो जाए तो ख़त्म हो जाने दीजिए और खाओ मौज करो तंबाकू, कोई दिक्कत नहीं है। लास्ट में जो आता है चौदहवां पॉइंट, तो लंबे समय तक अधिक तंबाकू का सेवन करने से या कम तंबाकू का सेवन करें तो भी देखने को मिल जाता है कि कैंसर की बीमारी होती है, गले गले में कैंसर हो गया, इधर कैंसर हो गया, मुंह में कैंसर हो गया, लेकिन कैंसर हो जाता है। तो अगर इन सब फ़ायदों को भी आप लेना चाहते हैं तो तंबाकू खाइए और मौज करें। इतने सारे फ़ायदे होते हुए भी हम तंबाकू कैसे छोड़ सकते हैं? खाओ, खूब खाओ, बाद में फिर पता चलेगा। तो हम तंबाकू आखिर क्यों खाते हैं? इतने सारे नुकसान हैं, फिर भी कितने लोग इसे फ़ायदे में गिनती करते हैं, तो फ़ायदे में है। अगर आप लोग भी तंबाकू छोड़ना चाहते हैं कि हम आज से तंबाकू बंद कर रहे हैं, तो संकल्प करिए और नीचे कमेंट ज़रूर करें कि हम आज से तंबाकू बंद कर रहे हैं, और अपने दृढ़ संकल्प से ही छोड़ सकते हो। ऐसा कोई नहीं है कि जड़ी बूटी आपको दे दिया जाए कि आप जो है उस जड़ी बूटी को खाने के बाद तंबाकू नहीं खाएंगे। उसमें कुछ तो आपको अपने आप से संकल्प करना पड़ेगा, दृढ़ संकल्प कि हमें नहीं खाना है तो नहीं खाना है। तो बस वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर कमेंट करिए।